Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Hormones के बारे में। एंड जैसे कि Hormones हैं यहाँ पर थायरॉक्सिन, इंसुलिन, एडीएच, एफएसएच, तो ये सभी क्या है हमारे Hormones हैं जिनसे हमारी बॉडी जो है वो फंक्शन करती है। और हम इसमें बात करेंगे जो Hormones हैं जिन्हें कि अभी हमने बात की है, और ये Hormones जो हैं कौन से ऑर्गन से रिलीज़ हो रहे हैं, यानी कि कौन सा ऑर्गन वर्क कर रहा है इन Hormones को रिलीज़ करने में, और इनके क्या-क्या इफ़ेक्ट्स होंगे, यानी कि रिलीज़ कर रहा है ये hormone और इन hormone का क्या इफ़ेक्ट हो रहा है, यानी कि ये hormone किसमें, किस फंक्शन में हमारी हेल्प कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम hormone की बात करते हैं। फर्स्ट hormone आता है इसमें थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन रिलीज्ड होता है थायराइड ग्लैंड से। जो हमारा थायराइड ग्लैंड होता है जो कि हमारे नेक में होता है थायराइड ग्लैंड, और ये थायरॉक्सिन रिलीज़ करता है। और इसका क्या फंक्शन होता है इस hormone का? रेगुलेट मेटाबॉलिज्म, यानी कि ये हमारे मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने में ये हेल्प करता है। नेक्स्ट hormone आता है इंसुलिन। इंसुलिन जो है वो रिलीज़ होता है हमारे पेनक्रिया से। पेनक्रिया क्या करती है? इंसुलिन प्रोड्यूस करती है। और क्या फंक्शन होता है इंसुलिन का? लोअर ब्लड ग्लूकोज, यानी कि ये हमारे ब्लड ग्लूकोज को मेंटेन करके रखता है। अगर पेनक्रिया जो है वो सही अमाउंट में इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं करती है तो पेशेंट को क्या है, शुगर की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि उनका ब्लड ग्लूकोज या तो लो हो जाता है या फिर हाई हो जाता है। तो इंसुलिन जो है हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है और पेनक्रिया जो है इंसुलिन प्रोड्यूस करती है। और ये क्या काम करता है, इंसुलिन हमारे ब्लड ग्लूकोज को मेंटेन करके रखता है। नेक्स्ट आता है पीटीएच। पीटीएच रिलीज़ करता है पैराथायरॉयड ग्लैंड। पैराथायरॉयड ग्लैंड के द्वारा पीटीएच रिलीज़ किया जाता है और इसका फंक्शन क्या है? राइजेस ब्लड कैल्शियम लेवल, यानी कि ये हमारे ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन करके रखता है, उसको राइज करके रखता है, यानी कि जो सही अमाउंट हमारी बॉडी को कैल्शियम लेवल की रिक्वायरमेंट होती है उसको कंप्लीट करता है पीटीएच और इसको रिलीज़ करता है पैराथायरॉयड ग्लैंड। नेक्स्ट आता है एडीएच। एडीएच रिलीज़ करता है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस जो हमारे मेन हेड होता है सभी hormone को रिलीज़ करने का, और हाइपोथैलेमस क्या करता है, एडीएच को रिलीज़ करता है। और एडीएच का क्या काम होता है? बूस्ट वाटर रिटेंशन, यानी कि वाटर रिटेंशन को, पानी की कमी को आ, कम होने से, यानी कि अगर बॉडी में कम हो जाता है तो उसको मेंटेन करके रखता है। नेक्स्ट आता है एफएसएच। एफएसएच रिलीज़ करता है इंटीरियर पिट्यूटरी। इंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो एफएसएच को रिलीज़ करता है और इसका फंक्शन क्या होता है एफएसएच का? स्टिमुलेट द ओवरी. ओवरी को स्टिमुलेशन करने में हेल्प करता है। जो फीमेल ऑर्गन होते हैं उनको स्टिमुलेट करने में, उनको प्रॉपर फंक्शन करने में एफएसएच जो है वो हेल्प करता है। जैसे कि मेंस्ट्रुएशन साइकिल है उसको कंप्लीट, उस प्रोसेस को कंप्लीट होने में एफएसएच जो है वो हेल्प करता है।
नेक्स्ट आता है एपिफ्रिन। एपिफ्रिन रिलीज करता है एडर्नल मेड्यूला। एडर्नल मेड्यूला क्या रिलीज कर रहा है यहाँ पर? एपिफ्रिन, जिसका काम क्या होता है? ट्रिगर्ड फाइट और फ्लाइट्स। मीन्स यहाँ पर एपिफ्रिन जो का काम होता है, जैसे कि यहाँ पर लिखा है फाइट और फ्लाइट्स, यानी कि ये एक्शन करने में हेल्प करता है, कोई भी सिचुएशन है उसको हैंडल करने में हेल्प करता है। एंग्जाइटी, अगर किसी पेशेंट को पैनिक अटैक्स आते हैं उसको मेंटेन करके रखता है, यानी कि ये हमारे सोचने और समझने की जो क्षमता होती है उसको मेंटेन करके रखता है। नेक्स्ट आता है मेलेटोनिन। ये पीनल ग्लैंड इसे सिक्रीट करता है और ये हमारे related to the daily rhythm, और जो हमारे डेली रिदम होता है, daily day to day means हमारा जो स्लीप साइकिल होता है, यानी कि जब हमारा उठने का समय होता है, जब हमारे आ, आ, सोने का टाइम होता है, तो ये अपने आप ही रेगुलेट करता है, यानी कि जो नींद होती है, नींद आना, ये क्या है सारा हमारा मेलाटोनिन जो है ये इसमें वर्क करता है। नेक्स्ट आता है एंड्रोजन। एंड्रोजन क्या है? इसे सिक्रीट करता है टेस्टि टेस्टिस जो है इसके द्वारा ये सिक्रीट किया जाता है और प्रमोट द मेल ट्रेट्स, यानी कि मेल जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है और उनको मेंटेन करने में, उनको प्रॉपर फंक्शन करने में ये हेल्प करता है। तो ये कुछ Hormones है thyroxine, insulin, PTH, ADH, FSH, epinephrine, melatonin and androgen. तो इन सभी के बारे में हमने जाना है और इनकी रिलीज जहाँ से होते हैं उन, उन ऑर्गन के बारे में जाना है और इनके फंक्शन के बारे में जाना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.